लड़ाई सिर्फ हम लोगों के बीच में नहीं होती, लड़ाई साइंटिस्टों के बीच में भी होती है। लेनार्ड की लड़ाई थी आइंस्टीन के साथ, दोनों की थ्योरी आई, फोटो इलेक्ट्रिक की आई, एक बोल रहा था पार्टिकल, एक बोल रहा था वेव। पहले एक्चुअली में दो पार्टीज होती थी, एक होती थी जो बोलती थी कि हर चीज़ पार्टिकल नेचर के पास है, एक चीज़ बोलती थी हर चीज़ पे पास वेव है। फिर बाद में दोनों को क्लब कर दिया गया, मगर लेनार्ड और आइंस्टीन के बीच में जो लड़ाइयाँ हुई वो आज भी आप इंटरनेट पे पढ़ सकते हैं, और बहुत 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 लेवल ज़्यादा पर लड़ाइयाँ हुई कि लेनार्ड ने ज्वाइन कर लिया था नाजीज को, जर्मन साइंटिस्ट थे, और इनको भी नोबेल प्राइज़ मिला, आइंस्टीन को भी नोबेल प्राइज़ मिला, और बहुत ज़्यादा लड़ाई होती थी। और आइंस्टीन ने तो बहुत ही ज़्यादा बोला, फिर लेनार्ड ने भी उस पर रिप्लाई बहुत सारे दिए। खैर, तो बढ़ते हैं इस लेनार्ड एक्सपेरिमेंट की तरफ और देखते हैं कि इन्होंने क्या ढूंढ निकाला था। तो भाई लेनार्ड का जो सेटअप था वो बहुत सिंपल सेटअप था, बिल्कुल एक सिंपल सा एक ट्यूब था। यहाँ पर उन्होंने क्वार्ट्ज की विंडो बनाकर रखी हुई थी, यहाँ से वो एक लाइट इंसिडेंट कर रहे थे। ये हमारे पास मेटल की एक प्लेट थी जिसको कैथोड था, क्योंकि इसको हमने नेगेटिव से कनेक्ट करके रखा था। हमारे पास सेटअप था, आप इसको सिंपल बनाओ, एक एमीटर लगा दो यहाँ पर, माइक्रो एमीटर, मिली एमीटर लगा दो यहाँ पर, और नीचे बैटरी लगा दो। हमको बाद में पोलैरिटी जब उल्टी करनी पड़ेगी तो अपन इतना कॉम्प्लेक्स ना करके, आप चाहो तो ये सिंपल बना सकते हो, इसमें भी कोई बहुत कॉम्प्लेक्स नहीं है, बट आप सिंपल चाहो तो सर्किट को उल्टा कर देना। यहाँ पर एक सिंपल बैटरी लगा दो, बैटरी की पोलैरिटी बदल दोगे तो आपकी पोलैरिटी भी बदल जाएगी, मतलब जो आप करना चाह रहे थे उसकी पोलैरिटी बदल जाएगी। खैर, तो यहाँ पर आते हैं अपन, तो ये एक ट्यूब थी, क्वार्ट्ज का एक विंडो था, यहां से लाइट इंसिडेंट हुई, और ये जो थी ये कैथोड रे ट्यूब थी हमारे पास सिंपली, और ये हमारे पास पॉजिटिव था, एनोड था। अब हुआ क्या, जब उन्होंने यहां से लाइट को इंसिडेंट कराया तब उन्होंने अलग-अलग चीजों को ऑब्जर्व किया, और वो जो ऑब्जर्वेशंस थी उनकी वो हम लेनार्ड एक्सपेरिमेंट में पढ़ते हैं, ठीक है। So when light is incident on a metal plate it may causes an electron to come out from the metal. ये इन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट से ऑब्जर्व किया था। जो लेनार्ड थे उनके साथ एक साइंटिस्ट और थे, also observe when the light fell on the emitted emitter plate no electrons were emitted at all when the frequency is of the incident light was smaller than the threshold frequency। मतलब ये एक इनका इनिशियली ऑब्जर्वेशन थी कि पहले तो हमें यहां से जब इलेक्ट्रॉन नहीं निकलेंगे तो इस सर्किट में कभी कोई करंट आ ही नहीं पाएगा, तो यहां पर रीडिंग जीरो आएगी अपने पास एमीटर की। तो ये उन्होंने ऑब्जर्व किया था इनिशियली। बाद में उन्होंने फिर इसमें बदल बदल के फ्रीक्वेंसी, इंटेंसिटी बदल बदल के कुछ ऑब्जर्वेशंस निकाली। अब आते हैं एक एक करके उनके ऑब्जर्वेशन पे। सबसे पहला effect of intensity on the incident light on photo current. अब उन्होंने ये चीज नोट करी कि जब वो अपने सेटअप में ये जो सेटअप था, इस सेटअप में जब वो इंटेंसिटी को लाइट की बढ़ा रहे थे, इंटेंसिटी का मतलब क्या होता है एक्चुअली में हम ये कहते हैं कि light travel in the form of bundles, है ना, बंडल्स के फॉर्म में आती है, जैसे अपन क्वांटा बोलते हैं, और E is equal to H nu अपने पास उसका फॉर्मूला भी है एनर्जी का। तो एक्चुअली में जब किसी सरफेस के ऊपर, ये हमारे पास एक सरफेस है, इस सरफेस के ऊपर जब लाइट आ रही है तो एक्चुअली में वो बंडल्स गिर रहे हैं यहाँ पर। तो इंटेंसिटी का मतलब होता है कि कितने नंबर ऑफ फोटॉन्स, अगर यहाँ पर बहुत ज्यादा इंटेंसिटी है मतलब बहुत ज्यादा पैकेट्स हैं लाइट के, कितने photons per second per unit area incident हो रहे हैं, वो हमें बताते हैं इंटेंसिटी। अगर ज्यादा फोटॉन्स आए, मतलब ऐसे समझ लो आप कि आप कोचिंग के बाहर खड़े हुए हो और लाइन लगी हुई है एक के बाद एक गाड़ी पिक करने वाली, अगर गाड़ियां तेजी से आ रही हैं मतलब फोटॉन्स तेजी से आ रहे हैं, वो एरिया यूनिट है आपके पास, पर सेकंड ज्यादा गाड़ियां आ रही हैं, इसका मतलब है कि यहां पर इंटेंसिटी ज्यादा है। सो इंटेंसिटी मतलब नंबर ऑफ फोटॉन्स जो यूनिट एरिया पे पर सेकंड आ रहे हैं वो कहलाती है इंटेंसिटी। तो उन्होंने यह ऑब्जर्व किया कि जब ज्यादा फोटॉन्स आए, प्रोवाइडेड की फ्रीक्वेंसी वो मिनिमम फ्रीक्वेंसी से ज्यादा थी, तो जो करंट था, अब आप खुद सोचो अगर यहां पर इंटेंसिटी ज्यादा हुई तो ज्यादा बंडल्स आएंगे, ज्यादा बंडल्स आएंगे तो यहां इलेक्ट्रॉन्स भी ज्यादा निकलेंगे, जब इलेक्ट्रॉन ज्यादा निकलेंगे तो इस सर्किट में करंट भी ज्यादा हो जाएगा। तो सबसे पहली ऑब्जर्वेशन तो उनकी यही थी कि as the intensity of incident light increases the photo current also increases and it the graph will be linear and this graph is very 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 important. अब जो मैं जितने भी ग्राफ इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं वो सारे के सारे ग्राफ बहुत ज्यादा important है और मैं आपसे बिल्कुल ही अलग वे में इसको समझाने की बात कर रहा हूं, बिल्कुल भी बुकिश स्टाइल में नहीं हूं, ट्रेडिशनल टीचर टाइप नहीं पढ़ा रहा, बाबा जी स्टाइल में पढ़ा रहा हूं, इसलिए समझो। नंबर ऑफ फोटॉन ज्यादा आएंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा निकलेंगे, फोटो करंट बढ़ता चला जाएगा। इंटेंसिटी वर्सेस फोटो करंट का ग्राफ बनाओगे तो that graph will be a straight line. इसके बाद मगर फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड से ज्यादा होनी चाहिए। इसके बाद उन्होंने क्या करा, उन्होंने कहा भाई इलेक्ट्रॉन तो निकल रहे हैं, मगर ये जो हमारे पास एनोड है इस साइड, इस पर जो पॉजिटिव पोटेंशियल है, नेगेटिव पोटेंशियल है, उसका कोई इफेक्ट पड़ रहा है क्या? तो जब यहां पर अपन ने फिक्स्ड फ्रीक्वेंसी रखी और वो मिनिमम फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा रखी और इंटेंसिटी भी हमने यहां पर फिक्स कर दी। अब इंटेंसिटी फिक्स कर दी मतलब कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स यहां से जो निकल रहे हैं वो फिक्स निकल रहे हैं। फिर उन्होंने कहा कि इस वोल्टेज का कोई इफेक्ट पड़ेगा क्या? तो अब इनिशियली उन्होंने क्या करा, इनिशियली उन्होंने ये किया कि इसको शॉर्ट कर दिया। शॉर्ट कर दिया मतलब कि जीरो पोटेंशियल डिफरेंस, कोई वोल्टेज वोल्टेज कुछ नहीं लगाया उन्होंने, बस एक मिली एमीटर यहां पर लगा दिया ताकि अपन उसके करंट को मेजर कर सकें। उन्होंने ये देखा कि जब लाइट आई तो यहां पर बहुत कम इलेक्ट्रॉन पहुंच रहे थे, मतलब करंट की वैल्यू बहुत कम थी, मगर थी।
मगर थी। तो अगर यहां पर अपन देखें तो इनिशियली ये है वो पॉइंट जिस पॉइंट पर हम ये बोल रहे हैं कि जो प्लेट ए है उसका पोटेंशियल हमारे पास क्या है, जीरो है, बट उस समय करंट जीरो नहीं है क्योंकि कुछ इलेक्ट्रॉन तो यहां पहुंच रहे हैं। इसको एक बहुत मस्त एग्जांपल से समझाता हूं तुमको। असेंबली हुई, असेंबली के टाइम पर तुम सारे के सारे यहां ग्राउंड पर खड़े थे। अब ग्राउंड से जब तुम्हारे क्लासेस जो थी वो थोड़ी सी डिस्टेंस पर थी। अब यहां पर प्रिंसिपल ने कहा, खड़ा हुए थे, खड़े हुए थे प्रिंसिपल, असेंबली हुई और तुम सबसे कहा कि चलो अब जाओ क्लासेस अटेंड करो। तो तुम में से कोई जो था वो इधर भाग गया, कोई जो था वो इधर भाग गया, कोई वॉशरूम में जाके छुप गया, अरे यार पहला पीरियड अटेंड नहीं करेंगे, अटेंडेंस तो लगी जाएगी, है ना। और कोई जो था वो बहुत कम, मतलब 99 में से पॉइंट वन, वन percent बच्चा जो था वो क्लास में जाके बैठ गया क्योंकि कोई उनको डांटने वाला नहीं था बीच में। अब क्या हुआ, अब अपन ने यहां जो प्रिंसिपल थे, प्रिंसिपल शाणे, प्रिंसिपल ने कहा ऐसा नहीं होना चाहिए। प्रिंसिपल ने एक टीचर यहां पे खड़ा कर दिया। अब जब वो टीचर खड़ा हुआ तो तुम यहां से तो निकले, अब कुछ लोग यहां भागना चाह रहे थे, मगर इस टीचर ने कहा चलो क्लास में। तो हुआ ये कि ज्यादा बच्चे क्लास में जाने लगे। फिर प्रिंसिपल ने कहा अभी भी भाग रहे हैं बच्चे, तो उन्होंने एक टीचर और खड़ा कर दिया यहाँ पे। अब और ज्यादा बच्चे क्लास में जाने लगे, फिर उन्होंने एक टीचर और कर दिया, एक टीचर और कर दिया। अब सारे बच्चे जो थे वो यहाँ असेंबली से सीधे क्लास में जाने लगे। फिर भी प्रिंसिपल सर माने नहीं। प्रिंसिपल सर ने कहा कि एक काम करते हैं, दो टीचर और खड़े कर देते हैं। क्या इन दो टीचर या चार टीचरों से कोई फायदा होने वाला है? कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि सारे तो पहुंच ही रहे ना अब क्लास में। एक्स्ट्रा ड्यूटी लगाने का मतलब क्या? अब यहां पर इसको रिलेवेट, रिलेट करने की पूरी कोशिश करता हूं। जब यहां पर कोई पोटेंशियल डिफरेंस नहीं था इन दोनों के बीच में, शॉर्ट सर्किट था, उस समय कुछ इलेक्ट्रॉन, जो कोई टीचर नहीं खड़ा था ना, तो कुछ कुछ इलेक्ट्रॉन जा रहे थे, बस वैसे ही कुछ इलेक्ट्रॉन यहां पहुंच गए। तो उसकी वजह से जब वो इलेक्ट्रॉन यहां पहुंचे तो कुछ करंट बना। अब हमने क्या किया, इसके पोटेंशियल को बढ़ाना स्टार्ट किया, थोड़ा सा बढ़ाया, मतलब एक टीचर खड़ा किया, तो ये पॉजिटिव इस इलेक्ट्रॉन के नेगेटिव को क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। जब अट्रैक्ट करेगा तो थोड़ी सी करंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और ये देखो, ये करंट की वैल्यू बढ़ी। फिर हमने पॉजिटिव और बढ़ाया, इंटेंसिटी फिक्स है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फिक्स है, फ्रीक्वेंसी फिक्स है, सिर्फ वोल्टेज चेंज कर रहे हैं, और बढ़ा दिया, और बढ़ाया तो और टीचर खड़े कर दिए। जब और टीचर खड़े कर दिए तो और इलेक्ट्रॉन जो है, और बच्चे जो है वो क्लास में पहुंचने लगे, और इलेक्ट्रॉन जो इधर उधर भाग रहे थे अब यहां आने लग गए। जब आने लगे तो करंट की वैल्यू और बढ़ गई, ये बढ़ गई, ये बढ़ गई, ये बढ़ गई। मगर अब क्या हुआ, आपने इस पॉजिटिव को बढ़ाते गए, बढ़ाते गए। एक टाइम ऐसा था आया कि सारे इलेक्ट्रॉन यहां आने लगे, कोई इलेक्ट्रॉन इधर उधर जा ही नहीं रहा। तो अब जो है वो आपका करंट पीक वैल्यू को रीच कर चुका है। अब अगर आप और वोल्टेज बढ़ाओगे तो कोई भी फर्क पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि कोई भी इलेक्ट्रॉन इधर उधर भाग ही नहीं रहा। अब तो सारे इलेक्ट्रॉन यहां पर आने लग गए हैं, इसीलिए जो करंट है वो फिक्स्ड हो चुका है, वो कांस्टेंट हो चुका है, और उस करंट को हम बोलते हैं सैचुरेशन करंट। मतलब एक लिमिट तक तो ये बढ़ेगा, मगर उसके बाद अगर आपने और बढ़ाया तो अब ये और ज्यादा बढ़ने वाला नहीं है। अगर और ज्यादा बढ़ने वाला नहीं है, आप वोल्टेज बढ़ाओ तब भी ये क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। इसे हम बोलते हैं सैचुरेशन करंट। अब अगर अपन आगे बढ़ें तो हमारे पास जो नेक्स्ट आ रहा है वो नेक्स्ट है कि अगर इसको आप पॉजिटिव की जगह पर नेगेटिव कर देते तो, यहां पर ये पॉजिटिव की जगह नेगेटिव कर देते तो, तो देखो यार क्या है, आप कितना भी डिस्ट्रैक्शन रखो लाइफ में, मगर कुछ ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो ये कहते हैं मुझे पढ़ना है, मुझे कुछ और आता नहीं है, मुझे कुछ और करना नहीं है, मैं तो चुपचाप पढ़ाई करूंगा, तो वो तो जाएंगे यहां पर। अब यहां से जो इलेक्ट्रॉन निकल रहे थे उन इलेक्ट्रॉन्स के पास थी काइनेटिक एनर्जी। आपने जब यहां पर नेगेटिव लगाया तो ये नेगेटिव इनका अपोज करेगा। जब अपोज करेगा तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो पहले पहुंच रहे थे अब नेगेटिव साइड पर आ गए अपन, ये नेगेटिव वाले साइड पर आए। तो अब पहले जो इलेक्ट्रॉन पहुंच रहे थे अब कुछ कम इलेक्ट्रॉन पहुंचेंगे क्योंकि ये पॉजिटिव नेगेटिव वाला उसको रिपेल करेगा, तो ये अपने पास फोटो करंट कम होता जाएगा, कम होता जाएगा, कम होता जाएगा, और एक ऐसा नेगेटिव वोल्टेज आएगा जिस वोल्टेज पर, क्योंकि हम लोगों ने ये पुराने पाप है हमारे, W is equal to Q V, याद करो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की डेफिनेशन के टाइम पर भी अपन ने ये पढ़ा है। तो ये जो है ये हमारे पास एनर्जी है, किसकी वजह से? अगर Q charge को पोटेंशियल डिफरेंस V के अंदर छोड़ दें तो कितनी एनर्जी आ जाएगी, QV। अब यहां पर नेगेटिव है, वो इसको रिपेल कर रहा है, रिपेल कर रहा है मतलब कि अपोजिट डायरेक्शन में आप पर यहां पर लगा रहा है इलेक्ट्रॉन पे ईवी, क्योंकि Q electron का E होता है, और यहां से इलेक्ट्रॉन निकल के आ रहा है जिसके पास है kinetic energy half M V square. यहां से एनर्जी मिली, ये निकला बाहर, ये भाग रहा है इस तरफ, ये बोल रहा है नहीं तो इधर नहीं आएगा, इसके कारण जो अपोजिट डायरेक्शन में एनर्जी है यहां पर वो ईवी है। एक टाइम ऐसा आएगा जब आप इस वी को अपोजिट में नेगेटिव में बढ़ाते चले जाओगे तो एक टाइम ऐसा आ जाएगा कि ये जो ईवी है ये यहां से आने वाले इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी के बराबर हो जाएगा। अब ये इलेक्ट्रॉन यहां से आ रहा है kinetic energy half M V square लेके, और यहां से जो ईवी है अपोजिट डायरेक्शन में जो एनर्जी है वो इस डायरेक्शन में ईवी लगी हुई है। भाई साहब अब ये बोल देगा इलेक्ट्रॉन तुम्हें निकलने की और यहां आने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब मेरे पास इतनी एनर्जी आ चुकी है ईवी जो हाफ एम वी स्क्वायर के बराबर है, और अब इलेक्ट्रॉन नहीं आएगा, और उस समय आपका जो फोटो करंट होगा वो जीरो हो जाएगा। और जिस पोटेंशियल पर ये वोल्टेज हम, ये करंट हमारा जीरो होगा उसको हम बोलते हैं स्टॉपिंग पोटेंशियल। फिर से समझो, जब ये पॉजिटिव था तो कुछ करंट था जीरो पे, फिर बढ़ाते जाओ, ज्यादा इलेक्ट्रॉन आएंगे, ज्यादा इलेक्ट्रॉन आएंगे, एक टाइम पर पूरे इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे कांस्टेंट। अगर नेगेटिव साइड पे करा तो ईवी बढ़ेगा, मतलब कि इस डायरेक्शन में ईवी रिपेल वाला, तो अगर ईवी बढ़ेगा तो करंट कम होता जाएगा, कम होता जाएगा, कम होता जाएगा, कम होता जाएगा, और एक टाइम आएगा कि करंट हमारा जीरो हो जाएगा। उस पोटेंशियल को अपन बोलते हैं स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो ये आपके सामने था ग्राफ, ये आपके सामने थी एनोड पोटेंशियल की कहानी। अब मैं आपको बताता हूं स्टॉपिंग पोटेंशियल की डेफिनेशन। द स्टॉपिंग पोटेंशियल और stopping voltage refers to the voltage difference required to stop, किसके बीच का, कैथोड और एनोड के बीच का, required to stop the electrons from moving between the plates और to cease the photo current in the photo electric experiment. Stopping potential किस पर डिपेंड करता है? आने वाले इलेक्ट्रॉन्स के पास क्या है? काइनेटिक एनर्जी। एनर्जी फ्रीक्वेंसी से जुड़ी हुई होती है। तो स्टॉपिंग पोटेंशियल इंटेंसिटी पर डिपेंड नहीं करता, क्योंकि उसको नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन से मतलब नहीं है, उसे उनकी एनर्जी से मतलब है। तो इसीलिए स्टॉपिंग पोटेंशियल इंटेंसिटी पर डिपेंड नहीं करता। मगर अगर आप क्या चीज चेंज करो, अगर आप फ्रीक्वेंसी चेंज करो तो ये चेंज होगा। मतलब for a given intensity of radiation the stopping potential depends on frequency. ज्यादा फ्रीक्वेंसी रखोगे ज्यादा स्टॉपिंग पोटेंशियल लगाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ज्यादा फ्रीक्वेंसी से के कारण उनकी एनर्जी निकलने वाले इलेक्ट्रॉन की ज्यादा हो जाएगी, तो रोकने के लिए भी ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी। और यहां पर मैं ये बोल सकता हूं कि E V naught is equal to half M V square, और ये जो we not है ये आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल है, जिस पोटेंशियल पर आने वाले इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी ई वी के बराबर हो जाती है, उस पर फोटो करंट सीज हो जाता है, जीरो हो जाता है। और ये आपको Notes में मिली रही हैं सारी चीजें, बिल्कुल भी टेंशन मत लो, समझने पर पूरा ध्यान दो। अब आता है अपने पास इफेक्ट ऑफ फ्रीक्वेंसी। अब, अब फ्रीक्वेंसी पे आ जाते हैं। अगर मैं आपसे कहूं कि फ्रीक्वेंसी मैंने बढ़ा दी तो होता क्या है? देखो यार, पापा ने दिए थे सौ रुपए खर्च करने, मेरा सामान तो आ चुका है साठ रुपए में, चालीस रुपए जेब में बचे। पापा ने कहा बेटा सौ तेरे, पापा ने पैसे दे दिए थे सौ रुपए, सिक्सटी रुपीज मैंने खर्च कर दिए, बचे कितने? चालीस। अब मैं चाट भी खा लूंगा, है ना, हो सकता है कि कहीं घूमने निकल जाऊं, एक राउंड मार के आ जाऊं। मतलब कि अब मेरे पास काइनेटिक एनर्जी आ गई। यहां पर जब इलेक्ट्रॉन आया और अगर उस इलेक्ट्रॉन को आपने वर्क फंक्शन से ज्यादा एनर्जी दे दी, और एनर्जी मतलब E is equal to H nu, frequency ज्यादा है, तो होगा क्या, वर्क फंक्शन वाली एनर्जी तो बाहर निकालने में लगी, और उसके बाद वो जो बची हुई एनर्जी थी, वो जो चालीस रुपए थे ना बाहर के, वो उसके कारण ये भागना शुरू कर देगा, मतलब काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी। तो इसीलिए अगर आपसे कोई कहे इंटेंसिटी सेम है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम रहेंगे, तो सैचुरेशन करंट पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, मगर अगर आपने फ्रीक्वेंसी बढ़ा दी तो यहां पर क्या होगा, आपका जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है वो बढ़ जाएगा। इस ग्राफ में मैं इसको ऐसे दिखाऊंगा, यानी कि आपका स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ गया अगर आपने, ये वी है, V naught two, V naught one, ये न्यू वन है, ये न्यू टू है, अगर फ्रीक्वेंसी आपने बढ़ा दी तो आपका जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है वो बढ़ जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन की हाफ एम वी स्क्वायर बढ़ जाएगा। हाफ एम वी स्क्वायर बढ़ गया तो स्टॉपिंग पोटेंशियल भी बढ़ जाएगा। अगर मैं फ्रीक्वेंसी और बढ़ा दूं तो ये ग्राफ थोड़ा और शिफ्ट हो जाएगा, कुछ ऐसा हो जाएगा।
और आप कहोगे कि बाबा जी ये सैचुरेशन करंट सेम क्यों है हर बार? क्योंकि मैंने इंटेंसिटी हर बार सेम ली, और अगर इंटेंसिटी सेम है, इंटेंसिटी सेम है तो फिर आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स सेम है, तो आपका जो मैक्सिमम करंट है वो भी सेम रहेगा, कोई फर्क पड़ने वाली बात नहीं है। तो अगर आप फ्रीक्वेंसी बढ़ाते हो तो क्या बढ़ेगी? काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी। क्या बढ़ेगा? स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ जाएगा। और ये आपके पास तीन अलग-अलग फ्रीक्वेंसीज के लिए, मतलब कि यहां पर अगर न्यू थ्री न्यू टू से भी बड़ा है तो नेगेटिव में आपका जो पोटेंशियल आएगा वी नॉट थ्री वो और बड़ा आ जाएगा। ये आपके पास इफेक्ट था, किस चीज का इफेक्ट था? ये इफेक्ट था फ्रीक्वेंसी का। ज्यादा फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करो, ज्यादा काइनेटिक एनर्जी से बाहर आएगा, स्टॉपिंग पोटेंशियल ज्यादा, मगर इंटेंसिटी सेम थी, इसीलिए सैचुरेशन करंट सेम। तो आज के बाद अपने लिए रूल बना लो कि फ्रीक्वेंसी बदली तो काइनेटिक एनर्जी बदलेगी, काइनेटिक एनर्जी बदली तो स्टॉपिंग पोटेंशियल बदलेगा। अगर इंटेंसिटी नहीं बदली, stopping potential is related to frequency, मतलब स्टॉपिंग पोटेंशियल फ्रीक्वेंसी का पार्टी का है। अगर फ्रीक्वेंसी नहीं बदली तो स्टॉपिंग पोटेंशियल कभी नहीं बदलेगा। और सैचुरेशन करंट इंटेंसिटी की, की पार्टी का है, अगर इंटेंसिटी नहीं बदली तो सैचुरेशन करंट बदलने वाला नहीं है, क्योंकि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फिक्स निकलेंगे। आ जाओ आगे। इसके बाद एक चीज और अपन यहां देख लेते हैं, अगर मैं फ्रीक्वेंसी सेम रखता और अगर इंटेंसिटी अलग-अलग ले लेता तो क्या होता? तो ग्राफ तो वैसे ही बनना था। ये आपके पास है स्टॉपिंग पोटेंशियल, मगर क्योंकि अब फ्रीक्वेंसी सेम है तो स्टॉपिंग पोटेंशियल पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, हर बार यहीं से स्टार्ट हो रहा है। मगर आप यहां पर अगर इंटेंसिटी को बढ़ा रहे हो तो क्या होगा? इंटेंसिटी बढ़ी तो सैचुरेशन करंट बढ़ता जा रहा है, मतलब कि आई टू ज्यादा हो गया, I three और ज्यादा हो गया, इंटेंसिटी बढ़ेगी, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा निकलेंगे। क्यों? क्योंकि ज्यादा बंडल्स आ रहे हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा निकलेंगे तो आपकी इंटेंसिटी भी ज्यादा हो जाएगी, आपके सैचुरेशन करंट भी ज्यादा हो जाएगा, और इंटेंसिटी सैचुरेशन करंट के प्रपोर्शन हो गई अगर फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा है तो। तो ये आपके पास ग्राफ है, सेम फ्रीक्वेंसी है तो स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम है, मगर सैचुरेशन करंट अलग-अलग है। इसके पहले वाले में इंटेंसिटी सेम थी तो सबका सैचुरेशन करंट सेम है, मगर जिसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा उसका स्टॉपिंग पोटेंशियल ज्यादा। आपको ये वीडियो पूरी तरह से समझ में आया, मुझे 100% भरोसा है। और अब आपसे पूछा जाएगा laws of photo electric effect, तो जो हमने अभी तक किया है वही वर्ड्स में समझाना है। अब क्या, for a given metal and frequency of incident radiation, the number of photoelectrons ejected per second is directly proportional to intensity of light, provided the frequency is greater than threshold. मतलब इंटेंसिटी ज्यादा तो फोटो करंट भी ज्यादा।
For a given metal exist a minimum frequency, threshold frequency वाला सेकंड पॉइंट, पहला इंटेंसिटी वाला पॉइंट, दूसरा फ्रीक्वेंसी वाला point. The threshold frequency, the maximum kinetic energy of the emitted photoelectron is independent of intensity of light. मतलब कि जो इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं उनकी जो मैक्सिमम एनर्जी है वो फोटो इंटेंसिटी के, लाइट की इंटेंसिटी के इंडिपेंडेंट है, वो सिर्फ और सिर्फ फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करती है। और सबसे लास्ट पॉइंट, फोटो इलेक्ट्रिक इमिशन एक इंस्टेंटेनियस प्रोसेस है। ये वेव थ्योरी का बहुत बड़ा ड्रॉबैक इन्होंने निकाल कर बता दिया। वेव थ्योरी बोलती थी कि लाइट आएगी, एब्जॉर्ब होगी, सारे इलेक्ट्रॉन्स में बटेगी, फिर टाइम लगेगा इलेक्ट्रॉन को बाहर आने में। ऐसा नहीं होता, जैसे ही लाइट आई वैसे ही इलेक्ट्रॉन निकला। सो ये एक और बहुत बढ़िया ऑब्जर्वेशन थी Lenard's Experiment की, जो कि बाद में लॉ बन, लॉ बन गई फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का, that it the photo electric emission is a instantaneous process. So 4 points. सबसे पहले intensity is directly proportional to what? The photo current, number 1। Number 2, frequency minimum चाहिए होती है इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए, उसे हम बोलते हैं थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, इंटेंसिटी पर वो डिपेंड नहीं करता। इसके बाद जो काइनेटिक एनर्जी है वो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करती है, इंटेंसिटी पर नहीं करती। और जो लास्ट पॉइंट है कि ये जो प्रोसेस है ये एक इंस्टेंटेनियस प्रोसेस है, लाइट आई इलेक्ट्रॉन बाहर। आज की कक्षा को यहीं समाप्त करेंगे। बाबा जी भी इस वीडियो से अब बाहर होने जा रहे हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Keep supporting us, share, subscribe and like, ये सारी चीजें करते रहो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें आइंस्टीन साहब के बारे में अपन बात करेंगे और वेव थ्योरी के फेलियर के बारे में बात करेंगे और फिर उसके बाद डी ब्रॉगली के बारे में बात करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। जय हो।